Good morning everyone. So आज हम सॉल्व करेंगे question number three from this practice set 14. Practice set 14 from your chapter LCM and HCF. In previous video हमने स्टार्ट किया था, उसमें क्वेश्चन फर्स्ट एंड सेकंड हमने कंप्लीट किया है। साथ में आपके लिए कुछ होमवर्क भी था, आई होप आपने वो किया होगा। So question number three from this practice set is, let's see, find the LCM of following numbers. देखिए फाइव सब क्वेश्चंस है, उसमें फर्स्ट है thirty six comma forty two. So इसके लिए हमें LCM फाइंड आउट करना है और हमें पता है LCM कैसे फाइंड आउट कर रहे हैं हम, बाय फैक्टर्स, प्राइम फैक्टर्स बना लेते हैं, देन LCM फाइंड आउट करेंगे, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। सो दोनों नंबर्स का एक साथ हम फैक्टर्स कर सकते हैं। सो, देखिए मैं यहाँ पे ऑलरेडी उनके लिए लाइंस ड्रॉ कर रखी है। सो, यहाँ पे लिखेंगे थर्टी सिक्स एंड फोर्टी टू दोनों, देन दोनों नंबर्स डिविजिबल बाय टू है, सो फर्स्ट टू फैक्टर मिल जाएगा दोनों के लिए, करेक्ट ना। थर्टी सिक्स एंड फोर्टी टू दोनों इवन है तो टू डिवाइड कर सकता है इन दोनों को। थर्टी सिक्स अगर टू से डिवाइड हो जाता है तो टू वन ज़ा टू और टू एट ज़ा सिक्सटीन, मतलब एटीन आ जाएगा। और फोर्टी टू टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी वन। अब देखिए एटीन एंड ट्वेंटी वन है, <coughs> करेक्ट ना, दोनों डिविजिबल बाय थ्री दिख रहे हैं आपको, करेक्ट, थ्री के टेबल में है दोनों भी। सो थ्री से डिवाइड कर लेते हैं, three six are eighteen, three seven are twenty one, in this way. अब आगे देखिए सिक्स है और सेवन है, सेवन तो किसी से भी डिवाइड नहीं होता, सेवन एज इट इज रहेगा, लेकिन सिक्स जो है सिक्स डिविजिबल बाय टू है, सो टू से डिवाइड कर लेते हैं, टू थ्री ज़ार सिक्स और सेवन डिवाइड नहीं होता तो सेवन एज इट इज नीचे शिफ्ट कर लेना है, सेवन सेवन ही रहेगा, ठीक है, डिवाइड नहीं होता तो उसको कुछ नहीं करने का, एज इट इज नीचे शिफ्ट कर लेने का है। अब देखिए लास्ट रो में आपको थ्री एंड सेवन मिल चुका है, तो और ज़्यादा डिवाइड होता है क्या? नहीं है, अब ये प्राइम में हो चुका है। देन फर्स्ट कॉलम देखिए two three two in this way. So आपको फैक्टर्स मिल चुके हैं, प्राइम फैक्टर्स। सो अब जस्ट LCM निकालना है, LCM of thirty six and forty two. So LCM के लिए क्या करना है, ये जितने भी प्राइम फैक्टर्स है ना सबको मल्टीप्लिकेशन में लेना है। कौन से कौन से, ये फर्स्ट कॉलम एंड ये लास्ट रो। सो मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा two into three into two into three into seven in this way.
अब इसका मल्टीप्लिकेशन करना है। मल्टीप्लिकेशन तो सिंपल सी कैलकुलेशन है। Two into three six, two into three six into seven in this way. So six into six thirty six into seven. So thirty six into seven देखिए six seven forty two, two carry four और seven three twenty one, twenty one और फोर ट्वेंटी फाइव, मतलब two five two in this way. ये बन चुका है आपका LCM of thirty six and forty two in this way. Okay, समझ में आया ना LCM कैसे निकालना है। Then next question, next sub question from this question 3, find the LCM of 15, 25 and 30, 30. अब देखिए तीनों को प्राइम फैक्टर्स के लिए अरेंज कर लेते हैं like this, 15, 25 and 30 in this way. अब देखिए 15, 25, 30 तीनों 5 से डिविजिबल है। सो सबसे पहले मैं 5 से डिवाइड कर लेता हूँ क्योंकि 5 के टेबल में तीनों आते हैं, करेक्ट। 5 थ्री ज़ार 15, 5 फाइव ज़ार 25, 5 सिक्स ज़ार 30 इन दिस वे। मतलब 15 को अगर 5 से डिवाइड कर लेते हैं तो 3 मिलेगा, 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 मिलेगा, 30 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 6 मिलेगा, करेक्ट। <clears throat> अब आगे देखिए 3 है, 6 है, डिविजिबल बाय 3 है, करेक्ट नहीं, दोनों नंबर्स डिविजिबल बाय 3 है। और ये मिडल वाला 5 देखिए, 5 किसी और नंबर से डिविजिबल नहीं है तो उसको एज इट इज़ रखना पड़ेगा। सो 3 से डिवाइड कर लेते हैं यहाँ पे। So 3 one are 3, 5 as it is shift कर लेना है क्योंकि 5 नॉट डिविजिबल बाय 3 है। अगर ऐसे है तो एज इट इज़ शिफ्ट करना होता है, 5 एज इट इज़ रहेगा। देन 6 को अगर 3 से डिवाइड कर लेते तो 3 टू ज़ार 6 इन दिस वे। ओके, अब देखिए LCM, LCM के लिए क्या करना है, ये जो फैक्टर्स है prime factors first column and last row में जितने भी है सबका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। ये, ये जो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं ना, सबको मल्टीप्लिकेशन में लीजिए, 5 into three into five into two, one भी लीजिए अगर लेना है तो, लेकिन ज़रूरी नहीं, 1 से मल्टीप्लाई करने से कोई चेंज नहीं होता। सो आप जस्ट यहाँ पे लिखिए 5 इंटू थ्री इंटू फाइव इंटू टू, सब फैक्टर्स को मल्टीप्लिकेशन में लेंगे। देन देखिए 5 इंटू थ्री फिफ्टीन और 5 into two ten, so 15 into ten one fifty. In this way LCM of 15, 25 and 30 is 150. Okay, <clears throat> second one uh, second one question complete.
Then question number 3, okay, sub question 3, उसमें तीन नंबर्स है। Find the LCM of 18, 18, 42 and 48। Okay, so तीनों को अरेंज कर लीजिए यहाँ पे लाइक दिस, 18, 42, 48। सो देखिए तीनों इवन नंबर से, सो 2 से डिविजिबल है, सो 2 से डिवाइड कर लेते हैं। अगर 2 से डिवाइड कर लेते हैं तो 18 डिवाइड 2 करेंगे तो 9 मिलेगा। 2 टू ज़ार फोर, टू वन ज़ार टू, मतलब 21 मिलेगा। देन टू टू ज़ार फोर, टू फोर ज़ार एट, मतलब 24। अब देखिए 9 है, 21 एंड 24, सो 3 से डिविजिबल है तीनों नंबर्स। सो हम यहाँ पे 3 से कर लेते हैं डिवाइड। सो 3 फैक्टर लेंगे तो देखिए थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ार twenty four, in this way. अब देखिए 3 है, 3 तो प्राइम में आ चुका है, 7 आ चुका है, तो बाकी है 8, 8 डिविजिबल बाय 2 है, सो 2 से डिवाइड करेंगे। लेकिन ये जो 3 एंड 7 है ना, एज इट इज शिफ्ट कर लीजिए, <clears throat> उनको तो डिवाइड नहीं करना, होते नहीं वो किसी से डिवाइड। सो 8 को डिवाइड करेंगे 2 से तो <clears throat> यहाँ पे हमें मिलेगा 4। 4 also divisible by 2 है, सो ये 3 and 7 as it is shift कर लो और 4 का डिवाइड कर लो 2 से तो 2 मिलेगा। इन दिस वे ये भी प्राइम हो चुका है। अब देखिए हमें LCM लिखना है। LCM of 18, 42 and 48 is, ये जो फर्स्ट कॉलम है ना, ये वाला हाईलाइट किया है मैंने, और ये लास्ट रो, ये सबको मल्टीप्लिकेशन में लीजिए। 2 into 3 into 2 into 2 into 3 into 7 into 2, in this way सबका मल्टीप्लिकेशन, सब फैक्टर्स है। सो मल्टीप्लिकेशन देखिए, 2 into 3 6, 2 into 2 4, 3 into 7 21 into 2, okay, in this way. अब फिर से उसको मल्टीप्लाई करना है, 6 इंटू 4 24 और 21 into 2 42, सो 24 इंटू 42, इन दोनों का फिर से मल्टीप्लाई कर लीजिए। सो यहाँ पे आपको मल्टीप्लिकेशन मिल जाएगा <clears throat> 1008। ओके, ये फाइनल LCM ऑफ 18, 42 एंड 48 है। <clears throat> In this way question number 3 complete हो चुका है। Then question number 4, so let's see question number 4, find the LCM of 4, 12 and 20। <clears throat> Okay, so arrange कर लेते तीनों नंबर्स को। Let's see 4, 12 and 20।
अब देखिए तीनों नंबर्स डिविजिबल बाय टू है, सो टू फैक्टर लेते हैं, two two jar four, two six jar twelve, two ten jar twenty, in this way. फिर से टू से डिविजिबल है, so two one jar two, two three jar six, two five jar ten. अब देखिए टू टू है फर्स्ट कॉलम में, लास्ट रो में है वन थ्री फाइव, मतलब वन, थ्री एंड फाइव और डिविजिबल है क्या किसी से? नहीं है, वन भी किसी से और नहीं है, तो यहीं पे है। अब यहाँ पे हम मल्टीप्लिकेशन लेते हैं फैक्टर्स का LCM के लिए, LCM of four, twelve and twenty. ये first column and last row इनका multiplication two into two, three into five, in this way. Two into two four, three into five fifteen, four into fifteen, fifteen four jar sixty. In this way LCM of this three numbers is sixty. Okay ना। देन क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, देखिए twenty four, forty, eighty, one twenty. So ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है ना, ये आपने ट्राई करना है, ठीक है, आप कर लीजिए। हाँ, चार नंबर्स है बट सेम ही करना है और कुछ नहीं। चारों नंबर्स के एक साथ अरेंज कर लीजिए और चारों का फैक्टर्स बना लीजिए, प्राइम फैक्टर्स, देन आपको उसका LCM मिल जाएगा, ठीक है। आई होप आप करोगे। आज के लिए इतना ही। यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो चुका है और क्वेश्चन ये जो है फिफ्थ आपके लिए होमवर्क है। Thank you.